चुनावी रज उत्तर प्रदेश में 24 गंटे में कोरोना संक्रमड के 16,142 नए केस सामने आए हैं जबकि इसी अवधी में 17,000 से जादा लोग स्वस्त भी हुए हैं राहत की बात ये है कि 24 गंटे में संक्रमड से कोई मौत नहीं हुई है प्रदेश में पॉजिटिविटी रेट जहां 1.97 है वहीं रिकवरी रेट 93.97 पर पहुँच किया है राजमे कुल एक्टिव केस 95,867 बचे हैं उत्तर प्रदेश में पिछले 24 गंटों में 2,41,457 कोरोना टेस्ट किये गए जिसमें 16,142 नए संक्रमित मरीज मिले इसी अधी में 17,600 रोग पूरी तरह से स्वस्थ होकर कोरोना मुक्ष भी होए इस तरह प्रदेश में वर्तमान में कुल एक्टिव केस पे 96,886 बचे हैं राहत भरी बात ये है कि प्रदेश में 18 वर्ष से अधिक उम्र के 97 फीसदी से अधिक लोगों ने टीके की पहली डोस टाप्त कर ली है जबकि 63 फीसदी से अधिक लोगों को टीके की दोनों डोस दी जा चुकी है इसी तरह 15-17 आयूबर्ग के 70,52,000 से अधिक का टीका करन हो गया है जबकि प्रिकॉशन डोस के लिए पात्र लोगों में से 50 फीसदी को भी वैक्सीन लग चुकी है प्रदेश में अब तक कोबिट टीके की 24 करोड 42 लाग से अधिक डोस लगाई जा चुकी है साथी 9 करोड 74 लाग से अधिक सैंपल की जाच भी हो चुकी है यदेश के किसी भी एक राजी में हुआ सरवादिक टेस्टिंग टीका करण है टीम 9 के साथ बैठक में मुख्यमंत्री यूग्या दितनात ने कहा कि सी एम हेल्प लाइन के माध्यम से अस्पताल में उपचार करा रहे कोबिट पॉजिटिव मरीजों के परिजनों से नियमित अंतराल पर संबाद किया जाए होम आइसुलेशन में स्वास्ते लाब ले रहे लोगों से भी संबाद कर उन्हें मेडिकल परामर्ष दवाएं मुहिया कराई जाए मुख्यमंत्री ने इंटी ग्रेडेट कोबिट कमांड सेंटर्स को 24 घंटो क्रियाशील रहने की भी निर्देश दिये हैं टीम नौ के साथ बैठक में सीम योकी ने कहा कि होम आइसुलेशन के मरीज निगरानी समीतियों से समबाद एंबुलेंस की जरूरत और टैली कंसल्टेशन के लिए अलग अलग नंबर जारी किये गए हैं बैठक में मुख्यमंत्री योगिया दितनात ने कई अन्य मुद्दों पर भी जरूरी दिशा निर्देश दिये सीम योकी ने कहा कि एक अक्टूबर से प्रारंब चालू सत्र में अब तक किसानों से 55 लाख मिट्रिक टन धान खरीद हो चुकी है और 10,192 करोड रुपे का भुक्तान सीधे किसानों के बैंक खातों में किया जा चुका है ये खरीद और भुक्तान एक रिकॉर्ड है मुख्यमंत्री ने कहा कि धान क्रे केंद्रों पर किसानों के सुवधाओं का पूरा धान रखा जाए ठंड से बचाव के लिए अलाव और अन्य सुवधाओं का इंतजाम भी हो मुख्यमंत्री ने कहा कि क्रे केंद्र तक आने वाले हर पातर किसान से धान खरीद की जाए और भुक्तान में देरी ना हो